रेस्क्यू ऑपरेशन का तेरहवां दिन और उम्मीद एक बार फिर से प्रबल हुई है कि आज यानी कि तेरहवें दिन वो तमाम मजदूर जो इस टनल में फंसे हुए हैं, इकतालीस मजदूर, उनको निकाला जा सकेगा, सुरक्षित निकाला जा सकेगा। एक तरफ टनल के अंदर पूरी तैयारियां चल रही हैं, कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द उन तक पहुंचा जा, जा सके, तो दूसरी तरफ टनल के बाहर की तैयारियों को भी एक बार फिर से पुख्ता किया जा रहा है। देखिए सामने NDRF की टीम है जिसको एक बार फिर से कहा जा रहा है कि आज का दिन काफी महत्वपूर्ण है और इस वजह से ये इन लोगों की यहां पर ब्रीफिंग चल रही है कि अगर हमको ये रेस्क्यू ऑपरेशन आज कंप्लीट करना है तो किस तरह से इस रेस्क्यू ऑपरेशन को कंप्लीट करना है, क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस होंगे, कैसे जो है उन जो अंदर मजदूर हैं उनको बाहर निकाला जाएगा। और पिछले कई दिनों से हम लगातार देख रहे हैं, पिछले जो है तेरह दिनों से रोजाना कुछ इसी तरीके से जो इनकी ब्रीफिंग होती है, लेकिन क्योंकि अब आज माना जा रहा है कि आज देर शाम तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो सकता है, इसी वजह से जो तमाम NDRF के अधिकारी हैं वो अपने तमाम जवानों को लगातार इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि हमको आज किस तरह से मुस्तैद रहना है और हमारी जरूरत किस वक्त सबसे ज्यादा पड़ सकती है। क्योंकि अब तक की जानकारी के मुताबिक जैसे ही पैरेलल टनल बनाने का काम पूरा होगा, पाइप अंदर पहुंच जाएंगे मजदूरों तक, सबसे पहले अंदर जाने वाले यही NDRF के जवान होंगे, उनके साथ में इनका जो पैरामेडिकल स्टाफ है वो मौजूद होगा और वो अंदर पहुंच करके सबसे पहले उन मजदूरों से संपर्क करेगा, उनके स्वास्थ्य की जांच करेगा और जरूरत के हिसाब से एक एक करके मजदूरों को बाहर लाया जाएगा। एक और जानकारी निकल के सामने आई है कि NDRF के जो, जो जवान हैं उनके पास में जो इक्विपमेंट्स है वो वहां पर हम कोशिश करें दूर से आपको दिखा सके तो वहां पर कुछ स्ट्रेचर्स भी हैं। अब जैसी जानकारी यह है कि NDRF के जवान उन स्ट्रेचर्स पर उन मजदूरों को एक एक करके लेटालते जाएंगे और वो दूसरी तरफ से उसको पुल किया जाएगा स्ट्रेचर को। तो कुछ इस तरीके से पहले एक जानकारी आ रही थी कि मुमकिन है कि मजदूर जो है रेंगते हुए बाहर निकले, क्रॉल करते हुए निकले, लेकिन अब वो नहीं। अब जो जानकारी वो ये है कि स्ट्रेचर पे जो है उनको लिटाया जाएगा और दूसरी तरफ से पुल किया जाएगा। तो अब जैसे ही ऑपरेशन ये जो है टनल बनाने का काम पूरा होगा, ऑपरेशन तभी कंप्लीट होगा जब ये NDRF के जवान अंदर जाएंगे और एक एक करके इन मजदूरों को बाहर निकालेंगे। इस वजह से आज का दिन अपने आप में हो जाता है काफी महत्वपूर्ण, क्योंकि उम्मीद एक बार फिर से प्रबल हुई है कि आज का दिन, आज की देर शाम तक तमाम मजदूर जो पिछले तेरह दिनों से इस टनल में फंसे हुए हैं वो निकलेंगे सुरक्षित बाहर। सहयोगी कैमरा पर्सन संजीव कुमार के साथ अंकित गुप्ता, सिलक्यारा टनल से।